तो welcome dosto, es video में hum janenge आपके मोबाइल में जो ऐप्स है वो play store से दोस्तों अगर ऑटोमेटिकली अपडेट होते हैं और इससे दोस्तों अगर आपका इंटरनेट डाटा ज़्यादा ख़त्म होता है तो आप दोस्तों play store में auto update ऐप को कैसे बंद कर सकते हो, ये हम दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं दोस्तों play store में आप auto update ऐप को कैसे बंद कर सकते हो, तो चलिए जानते हैं। तो play store में दोस्तों आपको auto update ऐप को बंद करने के लिए अपने मोबाइल में दोस्तों आप play store एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। अपने मोबाइल में play store एप्लीकेशन ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर से प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग का। इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन दिखाई देगा जनरल का। इस जनरल वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। जनरल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर से दोस्तों नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिए। नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा नेटवर्क प्रेफरेंस का। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कीजिए। नेटवर्क प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा auto update ऐप्स का। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कीजिए। auto update ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे नीचे ऑप्शन दिखाई देगा don't auto update apps का। इस वाले ऑप्शन को दोस्तों आपको यहाँ पर से सिलेक्ट करना है। दोस्तों मैंने पहले ही इस ऑप्शन को सिलेक्ट करके रखा है, तो आपको यहाँ पर से दोस्तों इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। दोस्तों आप जैसे ही इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करोगे तो आपके मोबाइल में दोस्तों जो ऐप्स है वो play store से दोस्तों ऑटोमेटिकली अपडेट होना बंद हो जाएगा। और दोस्तों आपको जिस ऐप को अपडेट करना है सिर्फ उसी ऐप को दोस्तों आप play store में आके अपडेट कर सकते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप समझ चुके होंगे play store में आप auto update ऐप को कैसे बंद कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।